हेलो दोस्तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आप लोग यहाँ पे अपने फोन पर वीडियो इडिटर के एप्लिकेशन में आप लोग यहाँ पे अपना यूजर नेम लिख रहे हैं और आपको यहाँ पे इन्वैलिड यूजर नेम बता रहा ह तो इस problem को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं मैं आपको बताता हूँ तो guys यहाँ पे जब भी आप लोग अपना username बनाते हैं तो आपको कुछ दूसरा username मतलब कुछ unique तरीके से आपको अपना जो username है वो यहाँ पे बनाना होता है अगर जो भी username आप बना रहे हैं अगर उसी नाम से already ही किसी दूसरे का username बना हुआ है तब आपको यहाँ पे invalid username दिखाता है तो invalid username दिखा रहे हैं इसका मतलब आप लोग समझ लिजिए कि उस नाम से और पहले से ही यहाँ पे username बन चुगा है तो आपको यहाँ पे क्या करना है आप लोग जब भी अपना username यहाँ पे डालते हैं तो उसके साथ साथ आपको कोई number वगरा यहाँ पे enter कर देनी है यह तो फिर आप लोग कोई unique जो character है वो आप लोग use कर सकते हैं like dollar हो या add rack हो या यह सारी चीज़े आप लोग यहाँ पे use कर सकते हैं but यहाँ पे मैं आपको easy सा user ने बता दिता हूँ आपको यहाँ पे क्या करना है आपको सीफ अपना नाम डालना है और नाम के आगे या तो फिर हाँ सामने आपको नाम के आपको सबसे पहरे नाम लिखना है अपना और उसके बाद यहाँ पे कोई भी आपको number यहाँ पे डाल देना है वही आपका username यहाँ बन जाएगा तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेस्ट विडियो में